दोस्तों स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है SSC GD कांस्टेबल भर्ती के आवेदन डेट के बारे में। दोस्तों आप लोगों के मन में जो इन दिनों बहुत ही ज़्यादा टेंशन था कि आखिर में इसका आवेदन कब मांगा जाएगा, क्या पता कोरोना की वजह से भर्ती बहुत ज़्यादा डिले ना चली जाए। दोस्तों सब कुछ इन्फॉर्मेशन निकल कर आ चुका है। इसके आवेदन डेट के बारे में तो इन्फॉर्मेशन आया ही है, इसके अलावा इसकी परीक्षा की डेट के बारे में भी इंफॉर्मेशन पूरा क्लियर निकल कर आया है आयोग के जरिए। आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा क्योंकि बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। जी न्यूज एक टीवी न्यूज चैनल है दोस्तों, बहुत ही जेन्युइन इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। जी न्यूज के संवाददाता द्वारा दोस्तों आयोग के जरिए इंफॉर्मेशन लेकर आया गया है। आप लोग यहां पर देखिए क्या कुछ बताया गया है। इसमें दोस्तों जो भी इंफॉर्मेशन मेन है वही आप लोगों को मैं प्रोवाइड करना चाहता हूं ताकि आप लोगों का समय इन्वेस्ट ना हो। सबसे पहले आप लोग ये देख लीजिए, आज का ही आया हुआ सैटरडे 22 मई 2021 का अपडेट है दोस्तों। इसके अलावा आप लोग यहां पर देखिए, नोटिफिकेशन जारी होने के बाद इच्छुक और योग्य अभ्यर्थी आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकेंगे। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ऑनलाइन प्रक्रिया जुलाई तक चलेगी। कब से स्टार्ट होगी दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन इसमें दिया गया है। आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखिए। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे दोस्तों हर एक इन्फॉर्मेशन आप सभी तक पहुंचता रहे। चलिए दोस्तों स्क्रॉल करते हुए चलते हैं और आप सभी को पूरी इन्फॉर्मेशन दिखाते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन दी गई है। नई दिल्ली से आया हुआ दोस्तों इंफॉर्मेशन है कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से। इसमें दोस्तों जो कुछ मेन इंफॉर्मेशन है वही मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूं, जिससे आप लोगों का समय इन्वेस्ट ना हो। यहां पर आप लोग देख सकते हैं, लेकिन बढ़ते कोरोना संक्रमण के वजह से नोटिफिकेशन की तारीख को टाल दिया गया था। इसी बीच खबर आ रही है कि आयोग की तरफ से भर्ती के लिए नोटिफिकेशन 10 से 15 जून तक जारी किया जा सकता है। यानी दोस्तों आयोग यानी कमीशन की तरफ से पूरा इंफॉर्मेशन यही है, 10 जून के बाद 15 जून से पहले पहले इसका नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएगा। जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को अपने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, जून के फर्स्ट वीक में एसएससी इसका विचारण करेगी और आप लोगों का जून के सेकंड वीक में इसका आवेदन घोषित कर देगी। तो दोस्तों जो भी इंफॉर्मेशन हेडक्वार्टर से रहती है वही इंफॉर्मेशन मैं सबसे पहले आप लोगों को प्रोवाइड कर देता हूं। मैं आप सभी को बताया था कि जून के सेकंड वीक तक इसका आवेदन मांगा जाएगा, तो यहां पर आप लोग देख भी सकते हो। इसी बीच खबर आ रही है कि आयोग यानी एसएससी की तरफ से भर्ती के लिए नोटिफिकेशन 10 से 15 जून तक जारी किया जा सकता है, यानी कुल मिलाकर जून के सेकंड वीक आप लोग मान सकते हो। इसके अलावा आप लोग यहां पर देखिए, सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ऑनलाइन प्रक्रिया जुलाई तक चलेगी। दोस्तों कहने का मतलब पूरा साफ है कि आप लोगों का आवेदन जुलाई मंथ तक चलेगा।
ऐसे में तब तक कोरोना की स्थितियां भी सामान्य हो जाएगी। वहीं लिखित परीक्षा दिसंबर तक आयोजित की जा सकती है। हमने आप सभी को पहले भी बताया था कि नवंबर मंथ में होने वाला था, लेकिन इसका फिर से जब पोस्टपोन कर दिया गया इसका आवेदन, तो आप लोगों का दिसंबर मंथ में लगभग एग्जाम होने वाला है। तो दोस्तों जो भी इंफॉर्मेशन मैं बताया को पहले ही बता दिया था, बाद में दोस्तों जी न्यूज के संवाददाता द्वारा ऑफिशियल बिल्कुल आप लोगों को इन्फॉर्मेशन यहां पर निकल कर आई है, आप लोग देख सकते हो। अगर बात किया जाए इसमें पदों की संख्या कितनी रहेगी, तो दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन हमें मिली है कि इसमें पदों की संख्या अभी बिल्कुल सटीक तरीके से रिक्रूटमेंट सेल किसी को भी इंफॉर्मेशन पक्की नहीं दे रहा। आप लोगों को दोस्तों बिल्कुल नोटिफिकेशन में ही इसका इंफॉर्मेशन मिलेगा। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं दोस्तों, पैंसठ से सत्तर हजार के समथिंग कम से कम इसमें पद रहेगा। बम्पर तरीके से पद रहने वाला है, क्योंकि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो होम मंत्रालय के द्वारा ये इंफॉर्मेशन पहले ही निकल कर आ गया था कि पचहत्तर हजार के समथिंग इसमें रिक्रूटमेंट रहने वाला है। कोविड के कारण इसमें दो साल की एज रिलैक्सेशन भी मिलने की पूरी चांसेस बन रही है, लेकिन अभी कोई फिक्स नहीं है। तो बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाता है। चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा।